कहानी है रामपुर गाउं की जहां के मर्द मैलाओं को हमेशा नीचा दिखाने की कोशिश में रहते अरे अभी तक खाना नहीं आया क्या मुझे एक और शादी करने की जुर्वत है नहीं जी नहीं ऐसा मत करना वना मैं कहा जाऊंगी खाना लेकर मैं अभी आई जी गाउं की पंचायत में भी पैसली हमेशा औरतों की खिलाफ ही रहते मैं जो फैसला सुमाता हूँ वो भगवान की आगया होती है इस लड़के ने अपने मन से शादी करके अच्छा नहीं किया लड़के को घर भेज दो और इसकी शादी इसकी जाती की किसी लड़के से करवा दो लेकिन ये लड़के इसे तो गाउं के बहार निकाल दो नहीं नहीं जमिंदार साहब ये क्या बोल रहे हैं ऐसा नहीं हो सकता मेरी बेटी मासुव है इस अच्छे बुरे किसमज नहीं है अरे कहा जाएगी ये बिचारी कहा जाएगी इतनी चिंता है तो पूरे परिवार का गाउं निकाला कर देते हैं बिचारी पूरे बसे बसाए परिवार को गाउं छोड़ना पड़ता है चाहे जो हो, अगर बेटियों को कंट्रोल नहीं कर सकते, तो गाउं में रहने का कोई मतलब नहीं है, यहां औरतों को दब कर रहना होगा, कोई भी अपने हिसाब से कुछ नहीं कर सकता, साब इश्वर के मर्ज़े से ही होगा तब ही गाउं का एक आदमी दोड़ा दोड़ा आता है, दरपन साहब, जमिंदा साहब, वो कालिया है न, उसकी बेटी पढ़ने के लिए शेहर जा रही है अच्छो, यह कब हो गया, और कालिया की हिम्मत कैसे हो गई ऐसा खन्ने की, ले कर आ उसे और उसकी बेटी को बस फिर क्या था, हासिर हो जाते हैं कालिया और उसकी बेटी सरपंच के सामने और कालिया, यह क्या सुनने में आ रहा है, बेटी को इंजिनियर बना रहा है तू, और यह बता, गाउं में तो स्कूल नहीं है, फिर कहा से इतनी क्लास पास कर गई तेरी बेटी राधा, जुकी कालिया की बेटी है, उसे लगता है कि सरपंच उसकी तारीफ कर रहे हैं सरपंच जी, मैंने आनलाइन पढ़ाई की है, डिस्टन्स लर्निंग से, सभी में मैंने अच्छे नमबर पाए हैं, जिसे देखते हुए शहर की इंजिनियरिंग कॉलेज में मुझे स्कॉलर्शिप मिली है वाँ, जी वाँ, क्या होती है ये, पहले तो ये बताओ, फिर आगे की बात करते हैं पूरा गाउ राधा की बात सुन रहा था, और राधा बोलती जा रही थी तो ऐसे मैं फ्री में एक अच्छी शिक्षा लेकर गाउ में जो कुछ परेशानिया हैं जैसे बिजली, पानी और इंटरनेट जैसे समस्याओं के लिए काम करूँगी मैं गाउं को शहर से जोडने के लिए पूल का निर्मान करवाने का प्रस्ताव रखूँगी मुझे पूरी उमिद है कि जल्द ही हमारा गाउं भी तरकी की रहा पर चल पड़ेगा राधा की बात सुनकर सारे गाउं वाले ताली बजाने लगते हैं सरपंच को समझ नहीं आता कि वो क्या करें जो प्राय नादान लड़की गाउं के खिलाब जाने के लिए तुझे गाउं से बे दखल कर दिया जाएगा वो भी पूरे परिवार के साथ और हाँ अगर ठीक से गाउं में रहना चाहती है तो ये पढ़ाय लिखाय छोड़ दे हम तेरे लिए गाउं का कोई होनार लड़का देखेंगे तभी गाउं का एकादमी बोल पड़ता है अरा नहीं नहीं सरपांच जी राधा बिटिया जो बता रही है अगर वैसा हो जाए तो हम लोगों को पैसा कमाने के लिए बाहर नहीं जाना पड़ेगा हान जी और नहीं कोसो दूर पाने के लिए भटकना पड़ेगा हमारे बच्चे भी अच्छी पढ़ाए कर सकेंगे और आगे बढ़ेंगे ना कि हमारी तरक खेती करते बैठेंगे क्यों गाउं वालों राधा बिटिया का साथ देना चाहिए ना सरपंच देखता है कि गाउं राधा की साथ है तो वो चुप हो जाता है वो घर आकर अपने सलाकार से बात करता है जो बहुती चाला किस्म का इंसान होता है अरे सरपंच साहब आपको बहुती होश्यारी से काम लेना पड़ेगा एक बार गाउं तरक्की कर गया यहां के बालक पड़े लिए तो कोई ना पूछेगा आपको और फिर यह जो बेटा और बेटी है ना आपके इनको भी आम लोगों की तरह ही जीवन जीना होगा हाँ लेकिन करे तो क्या करे वो ना अब मुझ पर छोड़ दीजिए पास मैं जैसा बोलूं करते जाएए अगले रोज सुबार जब गाउं वाले सोकर उठते हैं तो राधा के घर के बाहर और साथ ही वो लोग जिनोंने राधा का सपोर्ट किया था उनके घर के आगे लाल रंग से कल आउंगी लिखा होता है सभी सर्पंच के पास जाकर उसे सारी बात पताते हैं अरो यह तो बड़ी मुश्कल के बात है चलो मैं एक बाबा को जानता हूँ उन्हें बुला लेता हूँ सर्पंच बाबा को लेकर गाउं के घर के बाहर जाता है ओहो तो ये वो चुडेल है जो उन लोगों को निशाना बनाते हैं जो गाउं को बड़ने का सपना देखते हैं वो गाउं को ऐसे ही संपन न देखना चाहती है वो नहीं चाहती के कोई बाहरी यहां का काया कल पकरे क्या तुम लोगों मेंसे किसे ने गाउं को बड़ने की सोच रखी है तबी राधा की मा रोते रोते आती है मेरी राधा गर से आयब हो गई है अरे कोई तो बचाओ मेरी बच्ची का आ गई ले गई वो चुड़ेल तेरी बच्ची को ले गई अब वो उसे शापित करके छोड़ेगी उस पर चुड़ेल का सोया हो जाएगा तबी बुरी सी हालत में राधा भी वहां आ जाती है उसके बाल चुड़ाल की तरफ फैले होते हैं और कपड़ों में खून लगा होता है सभी राधा को देख कर डर जाते हैं मा, पता नहीं मुझे कौन उठा कर ले गया था आरा, दो, दो रोजा चुड़ाल अब हम लोग इस गाम में नहीं रुकेंगे अरे, कैसे बाते कर रहें आप कल तो आप मेरे भरों से गाम का हुलिया बदलने अपने बच्चों को पढ़ाने और तरक की उन्नतिकी बात कर रहे थी तो आज क्या होगे आपको ये फिर तुम लोगों को बहकाएगी ये जुड़ाल गाउं में आ चुकी है ऐसे ही ये तुमारे घर के बच्चों को भी ले जाएगी गाउं वाले राधा को गाउं से बहार निकाल देते हैं उसके माबाप रोते रहते हैं लेकिन गाउं वाले नहीं मानते मैं भी अपनी बैर के साथ गाओं के बाहर रहूँगा लेकिन वो पड़ाई नहीं छोड़ेगी वही सरपंच के घर पर सलाकार कहता है देखा साप भी मर गया और लाठी भी नहीं तूटी लेकिन अगले ही दिन सरपंच के घर के बाहर भी वही शप्त लिखे होते हैं बेटी को किसी नगवा कर लिया है तभी राधा का भाई वहां आ जाता है अरे गाओवालो मैंने सरपंच की बेटी को देखा था वो चुडैल उसे उठा कर ले जा रही थी अरे क्या मज़ा कर रहे हो नहीं नहीं सरपंच जी आप नहीं जानते वो चुडैल अब आपकी बेटी में आ जाएगी जैसे राधा के अंदर आ गई थी तभी सरपंच की बेटी वैसी ही हालत में वहां आती है जैसे राधा आई थी पापा पता नहीं कैसे में गायब हो गई थी चुडेल, इसके अंदर भी चुडेल का साया है, मरो इसे अरे नहीं नहीं, इसे भी राधा के पस गाओं के भारी भेज दो अरे चुपरो, बेरे बेटी कहीं नहीं जाएगी, और चुडेल मुड़ाल कुछ नहीं होता है अरे कैसे बात कर रहे हो सरपंची जी, आप तो बोल रहे थे, कि आपका फैसला भगवान का ज्यान होता है तो अपने पर बात आई, तो अब आप ऐसे बोल रहे हैं, अरे ना ना आपको अपनी बेटी को त्याग नहीं होगा अरे बुलाओ बाबा को राधा का भाई बाबा को ले आता है जिसे अब गाउवालों के डर के कारण सच बुलना पड़ता है मैं कोई बाबा नहीं हूँ, मैं तो मोची था, ये सलाकार महोदाई ने मुझे कहा था आक्टिंग करने को मुझे पैसे देने वाले हैं, मुझे माफ कर दो, गल्दी होगे, मुझे माफ कर दो तबी वहाँ राधा आ जाती है देखा सरपंच जी, जब गाउवाव के बच्चे साक्षर होंगे, तो आप जैसे लोगों की चालाकी नहीं चलेगी